Procedure of Flander's interaction analysis category system. इसके अंदर आज मैं आपको Decoding Process के बारे में बताऊंगा। इससे ठीक पहले वाली वीडियो के अंदर मैंने आपको Encoding Process के बारे में बताया था और मुझे पूरी पूरी उम्मीद है आपको समझ भी आ गया होगा कि Encoding Process क्या होता है। Encoding Process के अंदर हमारे ऑब्जर्वर क्या करते हैं, कोडिंग करते हैं, पेयरिंग करते हैं और ऑब्जर्वेशन मैट्रिक्स बनाते हैं। Decoding के अंदर हम क्या करते हैं, जो हमने ऑब्जर्वेशन मैट्रिक्स बनाई है उसका एनालाइज करते हैं, उसका इंटरप्रिटेशन करते हैं। पढ़ लेते हैं इसके अंदर क्या लिखा हुआ है। Procedure of Flander's interaction analysis category system. Point second है decoding. Decoding process includes interpretations of observation matrix. This observation matrix has been interpreted in two ways. Decoding process के अंदर हम क्या करते हैं, ऑब्जर्वेशन मैट्रिक्स का इंटरप्रिटेशन करते हैं, उसको ढंग से एनालाइज करते हैं, केयरफुली एनालाइज करते हैं। ऑब्जर्वेशन मैट्रिक्स को एनालाइज करने के दो तरीके हैं, इसको इंटरप्रेट करने के दो तरीके हैं, एक है क्वांटिटेटिव, एक है क्वालिटेटिव। हमारे कोर्स के अंदर क्वांटिटेटिव ही है। क्वांटिटेटिव के अंदर तीन है, category ratio, behaviour ratio and interaction variable. इसके अंदर सेकंड है क्वालिटेटिव, इसके अंदर भी तीन है, एक है फ्लो चार्ट। यहाँ पर मैं आपको कुछ डायग्राम दिखा रहा हूँ, उन डायग्राम से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि फ्लो चार्ट कैसे होते हैं। इसके अंदर सेकंड है बॉक्स फ्लो डायग्राम। इसके भी मैं आपको कुछ पिक्स दिखा देता हूँ, कुछ इमेजेस दिखा देता हूँ, आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि बॉक्स फ्लो डायग्राम कैसे दिखते हैं। थर्ड है इंटरेक्शन मॉडल। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो है क्वांटिटेटिव, और उसके अंदर भी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कैटेगरी रेशो। उसी के बारे में मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊंगा। अब हम Decoding Process स्टार्ट कर रहे हैं। आप देख रहे हैं आपके सामने ये इंटरेक्शन मैट्रिक्स दी हुई है, इसके अंदर दस रो हैं, दस कॉलम हैं, इनका टोटल थर्टी थ्री है। स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर फर्स्ट है teacher talk ratio. Teacher talk ratio निकालने के लिए हमें क्या है, कैटेगरी एक से लेके सात तक को ऐड करना है, उनका सम करना है अपॉन में टोटल ऑफ ऑल कैटेगरी करना है, मतलब एक से लेके नंबर दस तक की कैटेगरी का टोटल करना है। कर लेते हैं।
ये देखिए कैटेगरी एक से लेके सात तक सबको ऐड करिए, three plus two plus two plus two plus eight plus four plus three, इन सब का टोटल करेंगे तो आएगा ट्वेंटी फाइव और सभी कैटेगरी का टोटल करेंगे तो आएगा थर्टी थ्री। तो अब हम क्या है, इन वैल्यूओं को फॉर्मूले में पुट कर देते हैं। ट्वेंटी फाइव अपॉन में थर्टी थ्री इंटू हंड्रेड, यहाँ पर हम कैलकुलेटर का यूज करेंगे और इन्हें सोल्व करेंगे। तो ट्वेंटी फाइव को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड अपॉन में thirty three. Twenty five hundred upon में थर्टी थ्री करेंगे तो आएगा seventy five point seven five percent. तो हमारा टीचर टॉक रेशो क्या आ गया जी, seventy five point seven five percent. Second है पीपल टॉक रेशो। इसके अंदर क्या करना हमें, कैटेगरी एट एंड नाइन, मतलब कैटेगरी आठ और कैटेगरी नौ को ऐड करना है अपॉन में टोटल ऑफ ऑल कैटेगरी, सभी कैटेगरी का टोटल करना है एक से दस तक जो भी है, इंटू हंड्रेड, फिर सौ से मल्टीप्लाई करना है। देख लेते हैं कैटेगरी आठ स्टूडेंट रिस्पॉन्स में zero, category nine student initiation इसके अंदर तीन, तो दोनों को जोड़ा तो क्या आया तीन, और सभी कैटेगरी का टोटल कितना है तैंतीस। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, थ्री अपॉन में thirty three into hundred, three को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा थ्री हंड्रेड अपॉन में थर्टी थ्री। इन इनके अंदर हम कैलकुलेटर का यूज करेंगे तो हमारा आंसर आएगा nine point zero nine percent. इसके अंदर थर्ड है साइलेंस और कंफ्यूजन रेशो। इसका क्या फॉर्मूला होता है, कैटेगरी टेन, मतलब कैटेगरी टेन के अंदर हमारा क्या आया है वो पुट करना है अपॉन में टोटल ऑफ ऑल कैटेगरी, मतलब एक से लेके नंबर दस तक जो कैटेगरी है उन सबको सम कर लेना है और इंटू हंड्रेड। देख लेते हैं कैटेगरी टेन में कितना है। तो हमने देखा कैटेगरी टेन के अंदर साइलेंस और कंफ्यूजन वाली में सिर्फ फाइव है, तो हम पुट कर लेंगे five. Total of all category कितना थर्टी थ्री पुट कर लेंगे, five upon thirty three into hundred. इसको सोल्व कर लेंगे, फाइव को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा फाइव हंड्रेड अपॉन में थर्टी थ्री। यहाँ पर हम कैलकुलेटर का यूज करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा फिफ्टीन पॉइंट वन फाइव परसेंट। तो हमारा साइलेंस और कंफ्यूजन रेशो क्या आया फिफ्टीन पॉइंट वन फाइव परसेंट। इसके अंदर फोर्थ है डायरेक्ट टीचर टॉक रेशो। देख लेते हैं ये कैसे निकालते हैं। Category five plus six plus seven upon में टोटल ऑफ ऑल कैटेगरी एक से लेके दस तक। इसके अंदर हमें क्या करना है, कैटेगरी पाँच छः सात को जोड़ना है और अपॉन में सभी कैटेगरी के टोटल को जोड़ना है और सौ से मल्टीप्लाई करना है। देख लेते हैं कैटेगरी पाँच छः सात का टोटल क्या आएगा। पाँच है लेक्चर, ठीक है, आठ सिक्स है गिविंग डायरेक्शन, ये है चार। सेवन्थ है क्रिटिसाइजिंग, इसका है तीन। तो ये टोटल कितना बन गया जी, पंद्रह। तो इसको क्या करेंगे, पंद्रह अपॉन में टोटल ऑफ ऑल कैटेगरी क्या है, थर्टी थ्री इंटू हंड्रेड फॉर्मूले में। तो फिफ्टीन को मैंने हंड्रेड से मल्टीप्लाई करा तो आ गया फिफ्टीन हंड्रेड और अपॉन में थर्टी थ्री है। यहाँ पर हमने कैलकुलेटर का यूज करा तो हमारा आ गया forty five point four five percent. तो डायरेक्ट टीचर टॉक रेशो क्या आ गया, forty five point four five percent. इसके अंदर फिफ्थ है इनडायरेक्ट टीचर टॉक रेशो। इसका क्या फॉर्मूला होता है, कैटेगरी वन से लेके चार तक अपॉन में टोटल ऑफ ऑल कैटेगरी। इसके अंदर हम क्या करेंगे, कैटेगरी एक का, दो का, तीन का, चार का सम कर लेंगे और अपॉन में सभी कैटेगरी के टोटल का सम कर लेंगे। अब हम देख लेते हैं एक दो तीन चार का सम कितना आ रहा है। एक्सेप्टिंग फीलिंग कितनी है, तीन। अनकरेजमेंट कितनी है, दो। एक्सेप्टिंग एंड यूजिंग आइडियाज़ कितने हैं, दो। आस्किंग क्वेश्चन कितने हैं, तीन। इन सबको जोड़ लीजिए, तीन प्लस दो प्लस दो प्लस तीन, तो ये हो गए दस। तो हम क्या करेंगे, दस पुट कर देंगे अपॉन में टोटल ऑफ ऑल कैटेगरी कितना है, थर्टी थ्री इंटू हंड्रेड फॉर्मूले में टेन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा थाउजेंड, थाउजेंड अपॉन में थर्टी थ्री करेंगे। यहाँ पर हम कैलकुलेटर का यूज करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा थर्टी पॉइंट थ्री जीरो परसेंट। मुझे उम्मीद है आपको सभी रेशो निकालने आ गए होंगे। अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपका डाउट क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। अभी अभी हमने पांच रेशो की है, अब हम कुछ रेशो और कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इसके अंदर सिक्स्थ रेशो है पीपल रिस्पॉन्स रेशो। इसको निकालने का फॉर्मूला होता है कैटेगरी एट अपॉन में category eight plus one into hundred. अब हम ये देखेंगे कैटेगरी नंबर एट में कितने टैली आए हैं, कितने हैं। हमने देखा कैटेगरी नंबर एट में तो एक भी नहीं है, तो हम ले लेंगे जीरो। कैटेगरी नंबर एट और नाइन में देखेंगे कितने हैं, एट में जीरो है, नाइन में तीन है, तो जीरो प्लस तीन करा तो आ गया तीन। फॉर्मूले में पुट कर देंगे zero upon three into hundred. Zero upon three करेंगे तो आएगा जीरो परसेंट। सेवन्थ है पीपल इनिशिएशन रेशो। इसका फॉर्मूला होता है कैटेगरी नाइन अपॉन में category eight plus nine into hundred. अब हम देखेंगे कैटेगरी नाइन में कितने हैं। हमने देखा स्टूडेंट इनिशिएशन जो कैटेगरी नाइन की है उसके अंदर थ्री है, हमने पुट कर दिया थ्री अपॉन में कैटेगरी एट प्लस नाइन कितने हुए, zero plus three three into hundred फॉर्मूले में। तो हमने क्या करा, थ्री को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करा तो आ गया थ्री हंड्रेड अपॉन में थ्री, थ्री हंड्रेड अपॉन में थ्री करा तो आ गया हंड्रेड परसेंट। मतलब स्टूडेंट का इनिशिएशन कितना है, हंड्रेड परसेंट। इसके अंदर एट्थ है indirect to direct teacher talk ratio. इसका फॉर्मूला होता है total of category one to four, जो कैटेगरी एक से चार तक है उनका सम कर लो अपॉन में total of category five to seven, पाँच से सात तक, पाँच से सात तक का टोटल कर लो और इंटू हंड्रेड कर दो तो आपका indirect to direct teacher talk ratio आ जाएगा। देख लेते हैं एक से चार तक कितना है। एक से चार तक है एक्सेप्टिंग फीलिंग में तीन, अनकरेजमेंट में दो, एक्सेप्टिंग एंड यूजिंग आइडिया में दो, आस्किंग क्वेश्चन में तीन, तो ये तो हो गए जी दस। फिर पाँच छः सात लेक्चरिंग में है आठ, गिविंग डायरेक्शन में है चार, क्रिटिसाइजिंग में है तीन, ये हो गए पंद्रह। तो अब हम क्या करेंगे, दस अपॉन पंद्रह वैल्यू पुट कर देंगे इंटू हंड्रेड। दस को सौ से मल्टीप्लाई करा तो आ गया एक हज़ार अपॉन में पंद्रह, एक हज़ार अपॉन में पंद्रह करा तो आ गया sixty six point six seven percent. अब देख लेते हैं pure indirect to pure direct influence ratio. इसके अंदर हम करते हैं total of category one two three upon में total of category six and seven into hundred. अब हम देख लेते हैं कैटेगरी वन टू थ्री का टोटल कितना होता है। हमने देखा three plus two plus two, ये हो गया सेवन। अब हम देख लेते हैं सिक्स और सेवन का कितना बन रहा है, फोर प्लस थ्री, ये भी हो गया सेवन। सेवन अपॉन सेवन पुट कर दिया हमने, इंटू हंड्रेड कर दिया। सेवन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करा तो हो गया सेवन हंड्रेड अपॉन में सेवन, अपॉन में सेवन करा तो ये आ गया हंड्रेड परसेंट। मतलब pure indirect to pure direct influence ratio क्या आ गया हंड्रेड परसेंट। यहाँ पर रेशो नंबर एट के बारे में एक बात लिखी गई है, पढ़ लेते हैं। If the ratio is more than one, अगर indirect to direct teacher talk ratio एक से ज़्यादा है तो आप कह सकते हैं the teacher is said to be indirect in his behaviour. वो अपने बिहेवियर के अंदर इनडायरेक्ट है, मतलब वो इनडायरेक्टली बच्चों को पढ़ा रहा है। Thus the thus this ratio help us to know whether the teacher is more direct और इनडायरेक्ट इन हिज टीचिंग. इस रेशो से बेसिकली हमें ये पता चल जाता है कि टीचर अपनी टीचिंग में डायरेक्टली इन्वॉल्व है या इनडायरेक्टली इन्वॉल्व है। कुछ रेशोस के बारे में और पढ़ लेते हैं। इसके अंदर रेशो नंबर टेन है स्टडी स्टेट रेशो, इसको शॉर्ट में एस एस आर भी बोल देते हैं। देख लेते हैं इसका क्या फॉर्मूला है। Total of ten diagonal cells upon में total of all category into hundred. ठीक है, इस रेशो के बारे में थोड़ा सा नीचे लिखा हुआ है, उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। This ratio reflect the tendency of teacher and pupil talk to remain in the same category for period longer than तीन सेकंड। ठीक है, steady state cells, cells like एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार, पाँच पाँच, छः छः, सात सात, आठ आठ, नौ नौ, दस दस आर स्टडी स्टेट सेल। मतलब ये जो रेशो है ना, हमें ये बताता है कि स्टूडेंट या टीचर कौन से टाइम पीरियड पर लगातार बोलते रहे हैं। हो सकता है टीचर मान लो लेक्चर दे रहा है तो लेक्चर का पाँच होता है, अगर मान लो कंटिन्यूस हर तीन सेकंड के बाद ऑब्जर्वर पाँच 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 रिकॉर्ड करता जा रहा है तो इसका मतलब ये ये शो कर रहा है कि टीचर लगातार पढ़ाता जा रहा है। ठीक है, उम्मीद है आप समझ गए होंगे। देख लेते हैं कैसे निकालना है ये। ये देखिए, इसके अंदर आपको क्या है, डायगोनल गिनने, डायगोनल के अंदर कितनी टैली है। हमने देखा एक एक में एक भी नहीं है, दो दो में एक भी नहीं है, तीन तीन में एक भी नहीं है, चार चार में भी एक भी नहीं है, पाँच पाँच में दो हैं, छः छः में एक है, सात सात में भी नहीं है, आठ आठ में भी नहीं है, नौ नौ में एक है और दस दस में भी एक है। हमें क्या है, इन सभी का टोटल करना है। कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच, ये टोटल कितनी है, पाँच। तो हम फॉर्मूले के अंदर पुट कर देंगे। हमने यही किया है, हमने क्या करा, total of ten diagonal cell करा तो आ गया फाइव, अपॉन में टोटल ऑफ ऑल कैटेगरी कितना है thirty three into hundred, five को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करा तो आ गया फाइव हंड्रेड अपॉन में थर्टी थ्री। यहाँ पर हमने कैलकुलेटर का यूज करा, फाइव हंड्रेड अपॉन में थर्टी थ्री करा तो हमारा आ गया फिफ्टीन पॉइंट फिफ्टीन परसेंट। इसके अंदर थोड़ा सा और लिखा हुआ है, वो पढ़ लेते हैं। If this cells are heavily loaded, it means that the teacher remain in a particular category for more than three seconds. In general, the cell with the highest frequency of the entire matrix is typically found to be five five. ज़्यादातर यही देखने को मिलता है कि जो रिपीट होती हैं वो ज़्यादातर फाइव फाइव ही होती है, क्योंकि क्लासरूम के अंदर टीचर क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा लेक्चर देते हैं। अगर मान लो टेन टेन बहुत ज़्यादा आ रहा है तो इसका मतलब क्या है, क्लास के अंदर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है, क्लास क्या है बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है, या क्लास स्टार्ट ही नहीं हो पा रही है। इस टाइप की सिचुएशन डिनोट डिनोट करती है ten ten. Five five cell lying on the diagonal indicating that the teacher frequently spend longer than three second when he provide information through lecture. उम्मीद है आप समझ गए होंगे स्टडी स्टेट रेशो क्या होती है। मैं आपको टोटल दस रेशो बता चुका हूँ, थोड़े से रेशो और बता देता हूँ। इसके अंदर आप देख रहे हैं रेशो नंबर इलेवन है प्यूपल स्टडी स्टेट रेशो, इसको पी एस एस आर भी बोलते हैं। स्टडी स्टेट रेशो से ही ये बना है। इसका फॉर्मूला होता है जी, जो डायगोनल है ना एट एट और नाइन नाइन, उन दोनों को प्लस करना है, अपोन में जो पूरी कैटेगरी है एट की और नाइन की उनको ऐड करना है, इंटू हंड्रेड करना है। आप ऊपर ही देखिए जो ये लिखा है स्टूडेंट रिस्पॉन्स और स्टूडेंट इनिशिएशन, इसके अंदर देखिए स्टूडेंट रिस्पॉन्स के अंदर एट रो है, एट ही कॉलम के अंदर देखिए कुछ भी नहीं है। फिर आप देखिए नाइन, स्टूडेंट इनिशिएशन के अंदर नाइन्थ कॉलम के अंदर यहाँ पर सिर्फ वन है, तो एट एट में तो जीरो है, नाइन नाइन में वन है, तो जीरो प्लस वन करेंगे तो क्या आएगा वन। अब देखिए आप कैटेगरी देखिए, स्टूडेंट रिस्पॉन्स की कैटेगरी में कितने हैं, जीरो। स्टूडेंट इनिशिएशन की कैटेगरी में देखिए कितने हैं, तीन। तो हम जीरो प्लस तीन करेंगे तो आएगा तीन। तो हम इन वैल्यूओं को फॉर्मूले में पुट कर देंगे। One upon three into hundred, ये हो गया hundred upon three. Hundred upon three को जब हम सोल्व करेंगे, कैलकुलेटर का यूज करेंगे, तो ये आएगा thirty three point three three. अब ये ट्वेल्थ है और लास्ट है कंटेंट क्रॉस रेशो। इसके अंदर देख लेते हैं क्या होता है। इसको शॉर्ट में सी सी आर बोलते हैं। Tallies in column four and five. जो ये कैटेगरी चौथी और पांचवी है इसका हमें टोटल करना है। अपॉन में टोटल ऑफ ऑल कैटेगरी और सभी कैटेगरी का टोटल करना है और इंटू हंड्रेड करना है। सबसे पहले हम कैटेगरी चार और पाँच का ही टोटल कर लेते हैं। कैटेगरी चार है आस्किंग क्वेश्चन की, इसके अंदर है तीन। पांचवी है लेक्चरिंग की, ये है आठ। तीन प्लस आठ करेंगे तो क्या आ जाएगा ग्यारह। अपॉन में टोटल ऑफ ऑल कैटेगरी क्या है थर्टी थ्री लिख लिया, इंटू हंड्रेड फॉर्मूले में इलेवन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करा तो ये हो गया इलेवन हंड्रेड, अपॉन में थर्टी थ्री है ही। यहाँ पर हमने कैलकुलेटर का यूज करा, इलेवन हंड्रेड अपॉन में थर्टी थ्री करा तो आ गया thirty three point three three percent. इसको बोलते हैं कंटेंट क्रॉस रेशो। यहाँ पर कंटेंट क्रॉस रेशो के बारे में कुछ लिखा हुआ है। C C R indicate the emphasis given to the coverage of the content during the classroom transaction. ये रेशो ये शो करता है कि टीचर ने क्लासरूम के अंदर कंटेंट पे ज़्यादा जोर दिया है। It represent the portion of proportion of classroom activity related to lecturing and questioning with total content. ठीक है। In Indian classroom the value of C C R is fifty nine. जो इंडियन क्लासरूम होते हैं उसके अंदर कंटेंट क्रॉस रेशो 59 होता है, जबकि अमेरिकन नॉर्मेटिव एक्सपेक्टेशन में ये 55 होता है। मुझे उम्मीद है कंटेंट क्रॉस रेशो क्या होता है आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। यहाँ पर प्यूपल स्टडी रेशो क्या होता है, इससे बेसिकली ये पता चलता है कि बच्चों का रोल क्लासरूम में तीन सेकंड से ज़्यादा कितना है। हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहिए, मैं आगे भी आपके लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहूँगा। Thank you for watching.